श्री सहित दिन कर वंश भूषण काम बहु छवि सोहहि। नव अम्भुदर बरगात अंबर पीत सुर मन मोहहि। मुकुटांगदादि विचित्र भूषण अंग अंगन प्रति सजे। अम्भोज नयन विशाल उर्भुज धन्य नर निरंखति जे। हाँ हाँ धन्य नर निरंखति जे। ओम कथारंभ होत है, आओ वीर हनुमान, आसन लीजो प्रेम से, सुनहु कथा करुगान। दीन दयाल बिरदु संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। वर्णानामर्थ संघानां ऋषाणां छन्दसामपि मंगलानां च कर्तारो वंदे वाणी विनायकौ। भवानी शंकरौ वंदे श्रद्धा विश्वास रूपिणो याभ्यां विनः न पश्यन्ति सिद्धः स्वान्तस्तमीश्वरं। वंदे बोधमयं नित्यं गुरुं शंकररूपिणं यमाश्रितो हि वक्रोऽपि चन्द्रः सर्वत्र वन्दते। सीताराम गुणग्राम पुण्यरण्य विहारिणो वंदे विशुद्ध विज्ञानो कवीश्वर कपीश्वरो। उद्भव स्थिति संहार कारिणीं क्लेशहारिणीं सर्वेश्वरीं सीतां नतोऽहं रामवल्लभां। यन्मायावशवृत्ति विश्वं खिलं ब्रह्मादिदेवासुरा यत्सत्त्वादमरसे भाति सकलं रज्जो यथा हेर्ब्रह्मः। यत्पादपल्लमेकमेव हि भवाम्बोधे स्थितिरिषावतां वंदे अहं तमशेष कारण परम रामाख्यमीशं हरिं। नानापुराण निगमागम सम्मतं यद् रामायणे निगदितं क्वचिदन्यतोऽपि। स्वान्तः सुखाय तुलसी रघुनाथ गाथा भाषा निबंध मति मंजुल मातनोति। जय श्री राम। दीन दयाल बिरदु संभारी हरऊ नाथ मम संकट भारी। रमा विष्णु जो सुरहित नर तनु धारी सो सर्वज्ञ जथा त्रिपुरारी। रम खोजई सो की अज्ञ इव नारी ज्ञान धाम श्रीपत असुरारी। देवताओं के हित के लिए मनुष्य शरीर धारण करने वाले जो विष्णु भगवान हैं, वे भी शिवजी की ही भांति सर्वज्ञ है। वे ज्ञान के भंडार, लक्ष्मीपति और असुरों के शत्रु भगवान विष्णु क्या अज्ञान की तरह स्त्री को खोजेंगे? राम शंभु गिरा पुनि मृषा न होई, शिव सर्वज्ञ जानु सब कोई। रम अस संशय मन भयउ अपारा, होई न हृदय प्रबोध प्रचारा।
फिर शिवजी के वचन भी झूठे नहीं हो सकते। सब कोई जानते हैं कि शिवजी सर्वज्ञ हैं। सती के मन में इस प्रकार का अपार संदेह उठ खड़ा हुआ, किसी तरह भी उनके हृदय में ज्ञान का प्रादुर्भाव नहीं होता था। रामा यद्यपि प्रगट न कहे हूँ भवानी, हर अंतर जामी सब जानी। रम सुनहि सती तव नारी सुभाऊ, संशय अस न धरिय उर काऊ। यद्यपि भवानी जी ने प्रकट कुछ नहीं कहा, पर अंतर्यामी शिव जी सब जान गए। वे बोले कि हे सती सुनो, तुम्हारा स्त्री स्वभाव है, ऐसा संदेह मन में कभी न रखना चाहिए। राम जासु कथा कुंभज ऋषि गाई, और भगत जासु में मुन ही सुनाई। सोई मम इष्ट देव रघुबीरा, सेवत जाहि सदा मुनि धीरा। जिनकी कथा का अगस्त ऋषि ने गान किया और जिनकी भक्ति मैंने मुनि को सुनाई, वे वही मेरे इष्ट देव श्री रघुवीर जी हैं, जिनकी सेवा ज्ञानी मुनि सदा किया करते हैं। मुनि धीर जोगी सिद्ध संतत, बिमल मन जेहि ध्यावही। कहने निगम पुराण आगम, जासु कीरत गावही। सोई राम व्यापक ब्रह्म भुवन, निकाय पति माया धनी। अवतरेउ अपने भगत हित, निज तंत्र नित रघुकुल मनी। ज्ञानी मुनि, योगी और सिद्ध निरंतर निर्मल चित्त से जिनका ध्यान करते हैं तथा वेद, पुराण और शास्त्र नेति नेति कहकर जिनकी कीर्ति गाते हैं, उन्हीं सर्वव्यापक समस्त ब्रह्मांडों के स्वामी मायापति नित्य परम स्वतंत्र ब्रह्मरूप भगवान श्री राम जी ने अपने भक्तों के हित के लिए अपनी इच्छा से रघुकुल के मणि रूप में अवतार लिया है। राम लागन उरूप देशु यद्यपि कहे शिव बार बहु, और बोले बिहसि महेशु हरि माया बलु जानी जिए। यद्यपि शिवजी ने बहुत बार समझाया, फिर भी सती जी के हृदय में उनका उपदेश नहीं बैठा। तब महादेव जी मन में भगवान की माया का बल जानकर मुस्कुराते हुए बोले कि रामा जो तुम्हारे मन अति संदेहु, और तो किन जाय परीक्षा लेहु। तब लगी बैठ अहूँ बट छाही, और जब लगी तुम्हें ए हौ मोहि पाही। जो तुम्हारे मन में बहुत संदेह है तो तुम जाकर परीक्षा क्यों नहीं लेती? जब तक तुम मेरे पास लौट आओगी तब तक मैं इसी बड़ की छाह में बैठा हूँ।
राम जैसे जाई मोह भ्रम भारी, और करे हु सो जतनु विवेक विचारी। और चली सती शिव आय सुपाई, करहि विचारु करो का भाई। जिस प्रकार तुम्हारा यह अज्ञान जनित भारी भ्रम दूर हो, भलीभांति विवेक के द्वारा सोच समझकर तुम वही करना। शिव जी की आज्ञा पाकर सती चली और मन में सोचने लगी कि भाई क्या करूं, कैसे परीक्षा लूं। रमा इहाँ शंभु अस मन अनुमाना, और दक्ष सुता कहूँ नहीं कल्याणा। और मोरे हु कहे न संशय जाही, विधि विपरीत भलाई नाही। इधर शिवजी ने मन में ऐसा अनुमान किया कि दक्ष कन्या सती का कल्याण नहीं है। जब मेरे समझाने से भी संदेह दूर नहीं होता, तब मालूम होता है विधाता ही उल्टे हैं, अब सती का कुशल नहीं है। रमा हो है सोई जो राम रचि राखा, को कर तर्क बढ़ावे साखा। अस कही लगे जपन हरि नामा, और गई सती जहाँ प्रभु सुख धामा। जो कुछ राम ने रच रखा है वही होगा, तर्क करके कौन शाखा विस्तार बढ़ाए। मन में ऐसा कहकर शिवजी भगवान श्री हरि का नाम जप करने लगे और सती जी वहां गई जहां सुख के धाम प्रभु श्री रामचंद्र जी थे। राम पुनि पुनि हृदय विचार करी, धर सीता कर रूप। रामा धर सीता कर रूप, और आगे हो ही चले पंथ तेहि, जेहि आवत नर भूप। सती बार बार मन में विचार कर सीता जी का रूप धारण करके उस मार्ग की ओर आगे होकर चली, जिससे सती जी के विचारानुसार मनुष्यों के राजा रामचंद्र जी आ रहे थे। राम लक्ष्मण दीख उमा कृत बेसा, चकित भये ब्रह्म हृदय विशेषा। और कहि न सकत कछु अत गंभीरा, प्रभु प्रभाव जानत मति धीरा। सती जी के बनावटी वेश को देखकर लक्ष्मण जी चकित हो गए और उनके हृदय में बड़ा भ्रम हो गया। वे बहुत गंभीर हो गए, कुछ कह नहीं सके। धीर बुद्धि लक्ष्मण प्रभु रघुनाथ जी के प्रभाव को जानते थे। रमा सती कपटु जाने सुर स्वामी, और सब दर्शी सब अंतर जामी। सुमिरत जाहि मिटई अज्ञाना, सोई सर्वज्ञ राम भगवाना।
सब कुछ देखने वाले और सबके हृदय की जानने वाले देवताओं के स्वामी श्री रामचंद्र जी सती के कपट को जान गए। जिनके स्मरण मात्र से अज्ञान का नाश हो जाता है, वही सर्वज्ञ भगवान श्री रामचंद्र जी हैं। रम सती की न चहत हूँ दुराऊ, और देखऊ नारी स्वभाव प्रभाऊ। निज माया बलु हृदय बखानी, बोले बिहसी राम मृदुबानी। स्त्री स्वभाव का असर तो देखो कि वहां उन सर्वज्ञ भगवान के सामने भी सती जी छिपाव करना चाहती हैं। अपनी माया के बल को हृदय में बखान कर श्री रामचंद्र जी हंसकर कोमल वाणी से बोले कि रामा जोरि पानी प्रभु की न प्रणामु, और पिता समेत लिहिन निज नामु। कहे बहोरी कहाँ ब्रस केतु, विपिन अकेले फिरऊ के ही हेतु। पहले प्रभु ने हाथ जोड़कर सती को प्रणाम किया और पिता सहित अपना नाम बताया। फिर कहा कि वृषकेतु शिवजी कहाँ हैं, आप यहाँ वन में अकेली किस लिए फिर रही हैं। रम राम बचन मृदु गूढ़ सुनी उपजाति संकोच, रामा उपजाति संकोच। और सती सभीत महेश पही चली हृदय बड़ सोच। श्री रामचंद्र जी के कोमल और रहस्य भरे वचन सुनकर सती जी को बड़ा संकोच हुआ। वे डरती हुई चुपचाप शिवजी के पास चली। उनके हृदय में बड़ी चिंता हो गई। रामा मैं शंकर कर कहा न माना, और निज अज्ञानु राम पर आना। जाई उतरु अब देहूँ काहा, उर उपजा अति दारुण दाह। कि मैंने शंकर जी का कहना न माना और अपने अज्ञान का श्री रामचंद्र जी पर आरोप किया। अब जाकर मैं शिव जी को क्या उत्तर दूंगी। यूं सोचते सोचते सती जी के हृदय में अत्यंत भयानक जलन पैदा हो गई। राम जाना राम सती दुख पावा, और निज प्रभाव कछु प्रगट जनावा। सती दीखी कौतुक मग जाता, आगे राम सहित श्री भ्राता। श्री रामचंद्र जी ने जान लिया कि सती जी को दुख हुआ, तब उन्होंने अपना कुछ प्रभाव प्रकट करके उन्हें दिखलाया। सती जी ने मार्ग में जाते हुए यह कौतुक देखा कि श्री रामचंद्र जी सीता जी और लक्ष्मण जी सहित आगे चले जा रहे हैं। इस अवसर पर सती जी को इसलिए दिखाया कि सती जी श्री राम के सच्चिदानंदमय रूप को देखे, वियोग और दुख की कल्पना जो उन्हें हुई थी वह दूर हो जाए तथा वे प्रकृतिस्थ हों।
रामा फिर चितवा पाछे प्रभु देखा, और सहित बंधु सिय सुंदर बेसा। जह चितवई तह प्रभु आसीना, सेवई सिद्ध मुनीस प्रबीना। तब उन्होंने पीछे की ओर फिरकर देखा और वहां भी भाई लक्ष्मण जी और सीता जी के साथ श्री रामचंद्र जी सुंदर वेश में दिखाई दिए। वे जिधर देखती हैं उधर ही प्रभु श्री रामचंद्र जी विराजमान हैं और सुचतुर सिद्ध मुनीश्वर उनकी सेवा कर रहे हैं। रामा देखे शिव विधि विष्णु अनेका, अमित प्रभाव एक ते एका। बंदत चरण करत प्रभु सेवा, और विविध बेसु देखे सब देवा। सती जी ने अनेक शिव, ब्रह्मा और विष्णु देखे जो एक से बढ़कर असीम प्रभाव वाले थे। उन्होंने देखा कि भांति भांति के वेश धारण किए सभी देवता श्री रामचंद्र जी की चरण वंदना और सेवा कर रहे हैं। रमा सती विधात्री इंदिरा, देखी अमित अनूप रामा, देखी अमित अनूप। और जेहि जेहि बेस अजाद सुर, तेहि तेहि तन अनुरूप। उन्होंने अनगिनत अनुपम सती, ब्रह्माणी और लक्ष्मी देखी। जिस जिस रूप में ब्रह्मा आदि देवता थे, उसी के अनुकूल रूप में उनकी ये सब शक्तियां भी थी। रामा देखे जहां तहां रघुपति जेते, शक्तिन सहित सकल सुर ते ते। जीव चराचर जो संसारा, देखे सकल अनेक प्रकारा। सती जी ने जहां तहां जितने रघुनाथ जी देखे, शक्तियों सहित वहां उतने ही सारे देवताओं को भी देखा। संसार में जो चराचर जीव हैं वे भी अनेक प्रकार से सब देखे। रामा पूजहि प्रभु ही देव बहु बेसा, और राम रूप दूसर नहीं देखा। और अवलोके रघुपति बहु तेरे, सीता सहित न बेस घनेरे। उन्होंने देखा कि अनेकों वेश धारण करके देवता प्रभु श्री रामचंद्र जी की पूजा कर रहे हैं, परंतु श्री रामचंद्र जी का दूसरा रूप कहीं नहीं देखा। सीता सहित श्री रघुनाथ जी बहुत से देखे, परंतु उनके वेश अनेक नहीं थे। रामा सोई रघुबर सोई लक्ष्मण सीता, देखी सती अति भई सभीता। और हृदय कंप तन सुध कछु नाही, नयन मूंद बैठी मग माही।
सब जगह वही रघुनाथ जी, वही लक्ष्मण और वही सीता जी। सती ऐसा देखकर बहुत ही डर गई। उनका हृदय कांपने लगा और देह की सारी सुध बुध जाती रही। वे आंख मूंद कर मार्ग में बैठ गईं। होरी बिलो केऊ नयन उघारी, कछु न दीख तहाँ दक्ष कुमारी। और पुनि पुनि नाई राम पद सीसा, चली तहाँ जहाँ रहे गिरीसा। फिर आंख खोलकर देखा तो वहां दक्ष कुमारी सती जी को कुछ भी न दिख पड़ा। तब वे बार बार श्री रामचंद्र जी के चरणों में शिव नवाकर वही चली जहां श्री शिव जी थे। रमा गई समीप महेश तब, हंसी पूछी कुशलात रामा, हंसी पूछी कुशलात। और लीन परीक्षा कवन विधि, कहूँ सत्य सब बात। जब पास पहुंची तब शिवजी ने हंसकर कुशल प्रश्न करके कहा कि तुमने राम जी की किस प्रकार परीक्षा ली, सारी बात सच सच कहो। बोले सियापति रामचंद्र भगवान की जय, शंकर भगवान की जय। मास पारायण दूसरा विश्राम। आज हमने पढ़ा और श्रवण किया सती का भ्रम, श्री राम जी का ऐश्वर्य और सती का खेद। जय bajrangbali hanuman की जय।